केदारनाथ सोना घोटाले में मान्य परेटन मंत्री जी का बयान आया जो मैंने अभी सोना तो सोना क्या एक हपते में पीतल बन जाता है तांबा बन जाता है और वहां पर जो तांबा और पीतल वो सोना हुआ तथाकतित रूप में जो सोना था वो तांबा और पीतल जो हुआ वो क्या कॉंवरेज के लोग गए थे उसको उजागर करने के लिए मेरे कुछ प्रशन है मानिय परेटन मंत्री जिसे मैं उम्मीद करता हूँ कि निश्चित रूप में वो इन प्रशनों का उत्तर दे कर पॉब्लिक टोमेन में आपकी विश्वस्नियता बनाई रखेंगे नमबर एक प्रशन है दोस्तो नमस्कार क्या केदारनात मंदिर में सोना गोटाला सच में हुआ या नहीं क्या केदारनात मंदिर से 228 किलोगराम सोना गायब हुआ या फिर केदारनात में आया कुइंटलों सोना पीतल बन गया और बन गया तो कैसे बन गया इसकी चर्चा लंबे समय से चल रही है आज इसी वीडियो में उत्राखन पर्याटन मंत्री सत्पाल महराज द्वारा इसी सम्मन्द में दिये गए बयान को सुनेंगे और उसके बाद उनके बयान पर उत्राखन कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता गणेश गोद्याल का जबाब और उनके प्रसन सुनेंगे इन दोनों के बयानों से केदारनात मंदिर सोने से सम्मन्दित असमंजस कापी हद तक इसपस्ट हो जाएगा इसलिए बीडियो को पूरा देखिए जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और सेर कीजिए यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवस्य कीजिए उत्राखन कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पूरू पर्देश अध्यक्ष गणेश गोद्याल ने उत्राखन के पर्याटन मंत्री सत्पाल महराज से कुछ सवाल पूछे है क्या सत्पाल महराज के पास इन सवालों का जवाब होगा जिने आप इसी वीडियो में गणेश गोद्याल की जुबानी सुनने वाले हैं चुँकि उत्राखन पर्याटन मंत्री सत्पाल महराज ने बीते दिन प्रेश वारता के दोरान केदारनात के सोने सम्मंदित बयान दिया था जिसमें उन्होंने बताया कि दान दाता द्वारा कुल कितना सोना दान के रूप में दिया गया है उन्होंने बताया कि इस मामले से सम्मंदित जांच गडवाल कमिस्नर के द्वारा कराई गई जांच की रिपोर्ट आने वाली है, सासन में गई है जैसे ही जांच की रिपोर्ट आयेगी उसे सार्बजनिक कर दिया जाएगा सत्पाल महराज ने अपने बयान में क्या कुछ कहा और गणेस गोद्याल ने उस पर क्या जबाब दिया और कौन-कौन से प्रसन पूछे आये सुनते हैं पहले परियतन मंत्री सत्पाल महाराज का प्रेश वारता में दिया गया ये बयान और इसके बाद गणेश गोद्याल का जबाब और प्रसन सुनेंगे कांग्रेस का प्रसन है कांग्रेस इस समय विपक्स में है कांग्रेस विसल ब्लॉवर की भूमिका में है अगर कुछ गलत है तो हम सीटी बजाते हैं और आपसे उम्मीद करते हैं कि हमारी उस सीटी पे आप चोकरना होकर इसकी जाच करें बहराल आपकी जाच एक सवा साल से अभी तक नहीं भी और जो हुई भी है वो सासन स्तर में है अब आपके अलावा कौन सासन है ये परमात्मा ही जाने किदारनाथ सोना घोटाले में मान्य परेटन मंत्री जी का बयान आया जो मैंने अभी सुना मान्य परेटन मंत्री जी इस प्रकरन में पहले तो बहुत मुखर थे और जिस समय ये हुआ करीब एक साल से ज्यादा का समय हो गया सबा साल हो गया जिस समय ये घोटाला हुआ उस समय तो काफी मुखर थे और उन्होंने बहुत जोसिले अंदाज में इस बात को कहा था कि कमिशनर स्तर की जाच बिठा रहा हूँ मैं और मैं कमिशनर स्तर की जाच कर एक मैने में इसकी रिप ज जाज है वो सासन अस्तर में है सासन पे है मैं यह पूछना चाहता हूं नंबर एक कि सासन आपके अलावा और कौन हैसा संता है। और चुंकि आप परेटन मंत्री हैं तो आप ही सासन है और आप कह रहें कि जाच जो है वो सासन में है तो आपके अलावा और कौन उस विभाग में सासन है किर्पया ये भी आप जो है जनता को बता दीजिए मानिय परेटन मंत्री जी कॉंग्रेस की तरफ अब रुख कर रहे हैं इस बात का और ये कह रहे हैं कि कॉंग्रेस ने इसको जो है अनावशक रूप से उठाया मेरे कुछ प्रशन है मानिय परेटन मंत्री जी से मैं उम्मीद करता हूं कि निशित रूप में वो इन प्रशनों का उत्तर दे कर पॉब्लिक डोमेन में अपनी विश्वस्तियता बनाई रखेंगे नमबर एक प्रश्ण है क्या मानिय प्रेटन मंत्री जी इस बात से अनविग्य है कि बदरिनाथ केदानाथ मंदिर समिति के मानिय अध्यक्स जो की सोशल मीडिया में और टीवी चैनलों के माद्यम से इस बात को उस समय कहे हैं कि ये 300 किलो सोना आ रहा है और इसकी सुरक्षा के लिए हमने सुरक्षा एजेंसियों को लिखा है क्या वो इस बात से अनविग्य हैं कि जब वो 300 किलो सोना जो आना था वो 300 किलो सोने की जो बात थे की 300 किलो आना था उसके बाद वो इस बात से अनविग्य है कि मंदर समिति के द्वारा जब यह बात पब्लिक डोमेन में आ गई तो मंदर समिति के द्वारा उस 230 किलो को 23,000 ग्राम करके कहा गया क्या वो इस बात से अन्विग्य है कि यह 23000 ग्राम लोगों को गुम्रा करने के लिए कहा गया ताकि आम आदमी इसको 230 Kg समझे क्या वो इस बात से अन्विग्य है कि सोना के लिए मिशाल दी जाती है की सोने जैसा खरा तो सोना क्या एक हपते में पीतल बन जाता है तांबा बन जाता है और वहां पर जो तांबा और पीतल वो सोना हुआ तथाकतित रुप में जो सोना था वो तांबा और पीतल जो हुआ वो क्या कॉंवरिस के लोग गए थे उसको उजागर करने के लिए वो उजागर वहां के त नाबा हो गया या पीतल हो गया कैसे हो गया इसको भी उन्हें कहना चाहिए इसके अलावा पर रहे होंगे अंद्र डाता की दोनों की मिली भगत है और माननेभ पर्यटन मंत्रीं जी यही तो हम कह रहे हैं कि orta ही स्थिय्छ सरी आई नहीं कुछ आया नहीं वह जो आया वो सोने की पॉलिस ती जो तावे पर कराई गई और पॉछ दिनों में निकल गई और आप अभी भी वहां जाके देखिए जो बाकी के पॉलिस वहां बचीवी है वह सिर्फ इस रूप में बचीवी है कि वहां पर एकुरलिकी सीट अगर कुछ गलत है तो हम सीटी बजाते हैं और आप से उम्मीद करते हैं कि हमारी उस सीटी पे आप चोकरना होकर इसकी जांच करें वहराल आपकी जांच एक सवा साल से अभी तक नहीं वी और जो हुई भी है वो सासन स्तर में है अब आपके अलावा कौन सासन है यह परमात्